हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana में उन सभी किसानों के बारे में बात करने वाले हैं जिनके पेमेंट स्टेटस में waiting for approval show हो रहा है। बहुत सारे किसान भाई कमेंट कर रहे हैं कि मेरा बहुत दिनों से waiting for approval by state show हो रहा है, लेकिन अभी तक fto जनरेट नहीं हुआ है, मतलब फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर नहीं हुआ। तो क्या हम लोगों के इकतीस मार्च से पहले पैसा मिलेगा कि नहीं? तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कि अगर आपके भी पेमेंट स्टेटस में waiting for approval by state बता रहा था और अभी तक आपका पेमेंट स्टेटस में F T O is generated and payment confirmation is pending लिखा हुआ नहीं आ रहा है, मतलब फंड ट्रांसफ़र करने के लिए ऑर्डर नहीं दिया है, तो आपको इकतीस मार्च से पहले पैसा मिलेगा कि नहीं। और साथ में ये भी बताएंगे कि किन किसानों को इकतीस मार्च से पहले पैसा मिलेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट पर हम लोग आ गए हैं। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि पेमेंट आने का प्रोसेस क्या है, कैसे पेमेंट आता है। तो इसके लिए सबसे पहले किसान भाई का बेनिफिशरी स्टेटस हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट में आने के बाद बेनिफिशरी स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिल जाता है नीचे बेनिफिशरी स्टेटस का, इसमें आपको क्लिक करना होता है। चलिए इसमें क्लिक कर लेते हैं। इसमें जैसे ही आप क्लिक करते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख, देख सकते हैं, यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको मिल जाता है, आधार नंबर, अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर। तीनों में से किसी एक को डालने के बाद आप जब गेट डाटा पर क्लिक करते हैं तो आपका बेनिफिशरी स्टेटस शो होने लगता है। चलिए किसान भाई का बेनिफिशरी स्टेटस ओपन करके आपको दिखा। आप देख सकते हैं किसान भाई का बेनिफिशरी स्टेटस हम लोग ओपन कर लिए। यहाँ पर सारा डिटेल्स दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट और सेकंड इंस्टॉलमेंट में दोनों में waiting for approval by state बता रहा है। तो आपको बताते हैं कि पेमेंट आने का प्रोसेस क्या है। waiting for approval के बाद आता है R F T, R F T के बाद आता है F T O. Waiting for approval by state का मतलब होता है कि अनुमोदित के लिए आपका राज्य पर जो है इस पेंडिंग पड़ा हुआ है, जिस कारण से वहाँ से वेरीफाई होगा। वहाँ से वेरीफाई होने के बाद आपका आर एफ टी जनरेट होगा। राज्य से वेरीफाई होने के बाद आर एफ टी जनरेट होगा, रिक्वेस्ट फॉर ट्रांसफ़र, मतलब फंड ट्रांसफ़र के लिए आपका रिक्वेस्ट भेजा जाएगा सेंट्रल को। फिर वहाँ से वेरीफाई जैसे ही होगा आपका fto जनरेट होगा, फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर, सेंट्रल से फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर कर भेज दिया जाएगा। फिर आपके अकाउंट में पैसा आता है दो हज़ार रुपये किस्त। तो ये जो है पेमेंट आने का प्रोसेस है। तो ऐसे में अभी तक बहुत सारे किसान जो है उनका waiting for approval ही बता रहा है और जो है अभी तक पैसा नहीं मिला है। तो इनको होली से पहले पैसा मिलेगा कि नहीं? तो आपको बता दें होली से पहले किन किसानों को पैसा मिलेगा। तो जिन किसानों को अभी तक सातवां किस्त का पैसा नहीं मिला है उन सभी किसानों को होली से पहले 31 मार्च से पहले जो है दो हज़ार रुपये किस्त का पैसा उनके अकाउंट में आएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जिन किसानों को अभी तक सातवां किस्त का पैसा जो दिसंबर से मार्च के बीच जो है मिलना चाहिए था वह अभी तक नहीं मिला है, तो उनके अकाउंट में दो हज़ार रुपये किस्त का पैसा मिलेगा। नए किसान जो है, जो जिनको अभी आठवां किस्त मिलने वाला है, सातवां किस्त नहीं मिला है, तो उनको जो है आठवां किस्त का पैसा 31 मार्च के बाद मतलब अप्रैल के फर्स्ट वीक में उनको दिया जाएगा। यहाँ पर आपको चलिए दिखा देते हैं कि पैसा आने का प्रोसेस क्या क्या है। ये पैसा आने का डेट जो है दिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्रैल से जुलाई, अगस्त से नवंबर और थर्ड पीरियड जो है दिसंबर से मार्च। तो दिसंबर से मार्च जो है ये अभी मार्च चल रहा है, तो जो सातवां किस्त का पैसा है वह दिसंबर से मार्च के बीच आया। आ, तो सातवां किस्त का जिनका बाकी है उन्हीं को दिसंबर से मार्च के बीच मिलेगा। तो अब जो है आठवां किस्त का पैसा अप्रैल से जुलाई के बीच दिया जाएगा। तो अगर आपको सातवां किस्त नहीं मिला है तो इकतीस मार्च से पहले मतलब होली से पहले आपको मिल जाएगा, होली तक। और अगर आपको आठवां किस्त मिलने वाला है तो आपको अप्रैल से जुलाई के बीच में मिलेगा। तो ये जो है किसानों के इस तरह से पैसा मिलने वाला है। तो आप चेक कर लीजिए कि आपको कौन सा किस्त बाकी है, सातवां या आठवां, या आप नया किसान है, नए अप्लाई किए हैं तो आपको एक साथ दो चार हज़ार रुपये किस्त का पैसा मिलेगा, वही आठवां किस्त के साथ। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स।